नमस्ते, आज इस वीडियो में हम General Studies 4 that is Ethics, Integrity and Aptitude से केस स्टडी को डिस्कस करेंगे और आज जो केस स्टडी हम डिस्कस करेंगे वो होंगी केस स्टडी नंबर 10। जी हाँ, अब तक हम 9 केस स्टडीज को डिस्कस कर चुके हैं और अगर आप लोगों की 9 में से कोई भी केस स्टडी अगर छूट गई हो, मिस हो गई हो, तो अभी डिस्क्रिप्शन में जाके, डिस्क्रिप्शन में अभी जाइए नीचे वीडियो के, और डिस्क्रिप्शन में आपको पूरे ये 9 केस स्टडीज की लिंक रखी गई है, वो लिंक पे क्लिक कीजिए और अभी के अभी वो केस स्टडीज को कंप्लीट कर लीजिए। आप अगर इंपॉर्टेंस की बात करें केस स्टडीज को, तो आप जैसे कि मैं हर बार बताता हूँ कि 120 मार्क्स के लिए केस स्टडीज पूछी जाती है यूपीएससी मेंस में, और ये 120 मार्क्स बहुत ज्यादा जरूरी है अगर आपको कोई भी एग्जाम को क्रैक करना है तो, कोई भी पोस्ट को अगर क्रैक करना है तो। तो याद रखिए और डेली केस स्टडीज की प्रैक्टिस जारी रखिए ताकि 120 मार्क्स आपके सिक्योर हो जाए। उसके साथ साथ और भी कुछ लेक्चर्स के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में रखी है, उसको भी आप देख के उसे भी कंप्लीट कर सकते हैं। सो, आज की जो case study it is about humiliation of an IPS officer, Indian police service officer. ये जो ऑफिसर है इनको कोई ह्यूमिलिएशन फेस करने पड़ रहे हैं, उसके ऊपर ये केस है जो कि बहुत कॉमनली देखा जाता है इंडियन पुलिस सर्विस में। तो चलिए आज की जो केस है वो क्या है ये देख के उसको जानने की और सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। So this case is about Sneha. Sneha इस केस में एक IPS Officer बताई गई है, यंग IPS Officer है जिसके रिसेंटली पोस्टिंग हुई है किसी डिस्ट्रिक्ट में as a superintendent of police, that is SP. अब स्नेहा IPS Officer है ये उसके बारे में पता चलता है। दूसरी बात वो कैसी है तो she is very honest, बहुत ज्यादा ईमानदार है, बहुत ज्यादा सिंसियर ऑफिसर है and who is working very hard to control the crime. देखिए क्या कर रही है वो, बहुत हार्ड वर्क कर रही है ताकि क्राइम को वो कंट्रोल में ला सके। ये सब चीजें देखने मिल रही है उसके डिस्ट्रिक्ट में, वो क्राइम को कंट्रोल करना चाहती है। अब ऑनेस्ट भी है, सिंसियर है, बहुत हार्ड वर्किंग है और एसपी है, ये है स्नेहा, ये हमें पहले पैराग्राफ में पता चलता है। अब इंसिडेंस देखिए क्या हुआ। एक दिन एक इन्फ्लुएंशियल बिजनेसमैन का कोई बच्चा किडनैप हो जाता है जब वो बच्चा अपने स्कूल से लौट रहा था। इशू जो था ये बहुत ऊपर पहुंचने लगा क्योंकि बिजनेसमैन इन्फ्लुएंशियल है, बहुत बड़ा बिजनेसमैन है, ये आपको पता चलता। ये इशू जो है वो नेशनल न्यूज बन जाती है और जितने भी बिजनेसमैन हैं वो डिसाइड करते हैं कि हम सब स्ट्राइक पे जाएंगे एक दिन के और एक मैसिव डेमोन्स्ट्रेशन करेंगे before the office of SP. उनके डिस्ट्रिक्ट के जो सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस है उनके ऑफिस के सामने बहुत मैसिव डेमोन्स्ट्रेशन किया जाएगा और उसके साथ साथ ये लोग एक दिन के स्ट्राइक पे भी जाने वाले हैं। अब पुलिस जो होता है डिपार्टमेंट वो होम मिनिस्टर के अंडर आता है। जो होम मिनिस्टर होते हैं ही decided to visit the district, है ना, जहां पे ये इंसिडेंस हो रहा है वहां पे होम मिनिस्टर आने का सोचते हैं और वो मीटिंग कंडक्ट करते हैं विथ ऑल सीनियर ऑफिसर्स और वो सब सीनियर ऑफिसर्स को एसपी के ऑफिस में बुलाते हैं। अब आगे क्या होता है, आगे अगर देखा गया तो इस मीटिंग के दौरान बाहर से कुछ बहुत बड़ा नारा सुनाई आता है, बहुत बड़ा स्लोगन सुनाई आता है कुछ एंग्री बिजनेसमैन का, और वो डिमांड कर रहे हैं इमीडिएट सस्पेंशन ऑफ एसपी। वो कह रहे हैं कि एसपी जो है उनको सस्पेंड कर दिया जाए और जो ऑफिसर इंचार्ज है पुलिस स्टेशन के उनको अभी के अभी अरेस्ट कर लिया जाए, ऐसे स्लोगन सुनाई आते हैं। ये स्लोगन सुन के जो मिनिस्टर होते हैं, होम मिनिस्टर, वो बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाते हैं एसपी के ऊपर। बहुत ज्यादा गुस्सा होने के बाद वो कहते हैं कि एक्सप्लेन कीजिएगा कि आपका डिपार्टमेंट, पुलिस डिपार्टमेंट फेलियर क्यों रहा, पुलिस डिपार्टमेंट फेल क्यों रहा। अब ये होने के बाद जो एसपी होती है जिनका नाम स्नेहा है, वो कहीं ना कहीं एक्सप्लेनेशंस देने की कोशिश करती है। वो ये भी बताती है कि पुलिस वाले ने क्या स्टेप्स ली थी ताकि बॉय को, जो बच्चा है उसको लोकेट किया जाए और किडनैपर्स को ढूंढा जाए। बहुत सारे स्टेप्स बताती है, बट बिजनेसमैन भी और मिनिस्टर भी इससे सेटिस्फाइड नहीं होते हैं इनके रीजन से। मिनिस्टर जो होते हैं वो जो एसपी होते हैं उनके ऊपर बहुत जोर से चिल्ला देते हैं सबके सामने। अब आगे जो भी हुआ वो बहुत ऑब्वियस सी बात थी कि जो स्नेहा थे उनको इंसल्टेड फील हुआ। जब उनको इंसल्टेड फील हुआ अपने ऑफिसर्स के सामने, पब्लिक के सामने और मीडिया के सामने, तो उन्होंने मिनिस्टर को बोला कि मुझसे अच्छे से बात कीजिए, talk to me properly. Minister जो होते हैं उनका टेम्पर लॉस हो गया क्योंकि एक एसपी उन्हें इस तरह के इंस्ट्रक्शन दे रही कि अच्छे से बात कीजिए, तमीज से बात कीजिए। मिनिस्टर का अभी गुस्सा जो है वो कंट्रोल में नहीं रहा और मिनिस्टर उनको कहते हैं कि अभी के अभी इस रूम से बाहर निकल जाइए। जब मिनिस्टर ने ये कहा तो जो स्नेहा थी वो मिनिस्टर को ये बताती है कि ये जो ऑफिस है ये मेरा है और मैं यहाँ से कहीं जाने वाली नहीं हूँ। अब आगे क्या होता है, जो मिनिस्टर होते हैं इमीडिएटली जो ऑफिस होता है एसपी का उसे छोड़ उस वहां से निकल जाते हैं और उसको कहते हैं कि अब तूने जो भी किया है इसके बहुत बुरे कॉन्सिक्वेंसेस तो फेस करेगी। नॉर्मल सी ये धमकी हर बार देखी जाती है, किसी ऑफिसर को देते हैं, पॉलिटिशियंस या कुछ ना कुछ इस तरह के इंसिडेंट्स देखने ही मिलते हैं। ये होने के बाद अगले दिन उसे पता चलता है कि कॉन्सिक्वेंसेस क्या हुए, तो उसको सस्पेंड कर दिया गया और उसके खिलाफ एक इंक्वायरी बिठा दी गई है कि उसने अपनी ड्यूटी परफॉर्म नहीं की है ठीक से और उसके इनसबॉर्डिनेशन को लेके भी। अब अगर आप सोच रहे होंगे कि इनसबॉर्डिनेशन का मीनिंग क्या होता है, तो इनसबॉर्डिनेशन का मीनिंग होता है कि रिफ्यूजल टू ओबे ऑर्डर्स, यानी आप किसी ने, आपके सुपेरियर्स ने दिए हुए ऑर्डर्स को आप ओबे नहीं कर रहे हो। सो, अब जैसे कि आपको केस पूरी तरह से पता चल चुकी है, तो अब हम देखेंगे कि ये केस में आपसे क्वेश्चन क्या किए गए। सबसे पहला क्वेश्चन आपसे ये किया गया है कि जो स्नेहा है उसने क्या मिस्टेक्स यहाँ पे कमिट की है। दूसरा सवाल आपसे ये किया गया है, how could she have handled the situation better, और अच्छे तरीके से उस सिचुएशन को कैसे हैंडल कर सकती थी, और उसमें who was at fault in this case, ये जो केस है इसमें गलती किसकी है। तो चलिए आंसर लिखने की शुरुआत करते हैं, सॉल्यूशन ढूंढने की शुरुआत करते हैं। और सबसे पहले जैसे कि एज यूजुअल हम शुरुआत करेंगे इंट्रोडक्शन से। तो सबसे पहले हम ये देख सकते हैं it is a traumatic experience of our any family. किसी भी फैमिली के लिए बहुत बड़ा ट्रॉमेटिक एक्सपीरियंस होगा जब उनका बच्चा किडनैप हो जाता है। कोई भी, अगर हम भी उनके जगह होते तो हमको भी यही लगता। अब अगर आपके घर का भी कोई बच्चा किडनैप हो जाता है तो आप ट्रॉमेटिक एक्सपीरियंस से गुजर रहे हो। ऐसे सिचुएशन में जो लोग होते हैं वो ज्यादा इमोशनल हो जाते हैं और इरेशनल हो जाते हैं। आप रैशनलिटी के साथ यहाँ पे सोच नहीं सकते, आप इमोशंस में बह चुके, इमोशनल आप हो चुके हो। ये होने के बाद आपको हमेशा यही लगता है, सभी को यही लगता है कि हमारा बच्चा जो है वो किसी भी हालत में वापस आ जाए, एट एनी कॉस्ट वो वापस आ जाए।
बाकी जो सिटीजन्स होते हैं वो भी इमोशनली चार्ज हो जाते हैं किसी और की सिचुएशन देख के, क्योंकि उनको भी डर आ जाता है बाकी लोगों को कि ऐसा सिचुएशन, ऐसा इंसिडेंस उनके साथ भी हो सकता है कल जाके। ऐसे सिचुएशन में डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन जो है उन्होंने एम्पैथी दिखाना चाहिए और पेन जो है फैमिली का वो शेयर करना चाहिए। एम्पैथी का मीनिंग होता है कि अपने आप को दूसरों के जगह पे रख के सोचना चाहिए कि वो किस सिचुएशन से गुजर रहे हैं, ये आपको याद रखना है। तो ये एक इंट्रोडक्शन आप लिख सकते हो जो कि एक बहुत परफेक्ट इंट्रोडक्शन पता चलता है। चलिए तो अब हम क्वेश्चंस के आंसर करना शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन था कि स्नेहा की यहाँ गलती क्या हुई है, तो चलिए स्नेहा की गलती ढूंढने की कोशिश करते हैं। तो हम यहाँ ये कह सकते हैं कि जो स्नेहा है उसने सबसे पहले जो फैमिली है जिनके बेटे का किडनैप हुआ है उन फैमिली को पर्सनली मिलना चाहिए। देखिए आपको यहाँ पे उनको मिलके थोड़ा सा समझाना पड़ेगा, थोड़ा सा दिलासा देना पड़ेगा, उनको ये भी बताना पड़ेगा कि हम पुलिस वाले क्या स्टेप्स ले रहे हैं ताकि आपके बच्चे को ढूंढ के निकाल सके। उसके साथ साथ उन्होंने उनकी हेल्प भी लेना चाहिए, उनको भी पूछना चाहिए कि क्रिमिनल्स को आप पहचान सकते हो या नहीं, तो उनकी हेल्प लेके उसने क्रिमिनल्स को पहचानने की यहाँ पे कोशिश भी करनी चाहिए और उनको अपना पर्सनल फोन नंबर भी देना चाहिए था, ये बताने के लिए कि भाई देखो जब भी आपको कोई क्लू मिल जाए तो मेरे पर्सनल फोन नंबर पे आप मुझे इस रिगार्ड कॉल कीजिए। उसके साथ साथ जब फैमिली सेटिस्फाइड हो जाती है आपके पुलिस इन्वेस्टिगेशन से तो मैटर जो है ये उतना ऊपर नहीं उठा रहता। सबसे मेन था फैमिली का सेटिस्फैक्शन। फैमिली अगर सेटिस्फाइड होती कि आप काम कर रहे हो, आप अपने तरफ से बेस्ट दे रहे हो, आप उनकी भी हेल्प ले रहे हो, आप उनसे हमेशा कनेक्टेड हो, कांटेक्ट में हो ताकि ये सब चीजें हो सके, ये सब चीजें उसने करने चाहिए थी। She should also have been better prepared to explain to the minister and the public actions taken by the police, है ना। तो मेन यही है कि जो मिनिस्टर और जो पब्लिक है उनको उसने बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करना चाहिए था कि देखिए सर, देखिए मैंने क्या बोला, उसके एक्सप्लेनेशन से ये लोग सेटिस्फाइड नहीं हुए कि उसने बताया कि क्या क्या स्टेप ली गई क्या नहीं, जैसे हमने केस में देखा। तो उसने बहुत अच्छे तरीके से प्रिपेयर होके इन लोगों को बताना चाहिए था, मिनिस्टर हो या पब्लिक हो, इनको कि पुलिस वाले क्या क्या एक्शन ले रहे हैं। ये सबसे अच्छा एक स्टेप होता कि स्नेहा उठाती, तो ये ना करके स्नेहा ने एक गलती की है, ऐसा हमें यहाँ पता चलता है। चलो दूसरे क्वेश्चन पे आते हैं। दूसरा क्वेश्चन ये है कि स्नेहा इसको और अच्छे से कैसे हैंडल कर पाई रहती। तो हम सबसे पहले आते हैं, यहाँ देखते हैं कि हमें ये पता चलता है कि मिनिस्टर जो है सबसे पहले पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं। लोगों ने आखिरकार उनको इलेक्ट किया हुआ है और इलेक्ट करने के बाद वो जिस पोजीशन पे आए वो टॉप की पोजीशन होती है गवर्नमेंट में, जबकि आप उनके अंडर काम कर रहे हो, ये आपको भूलना नहीं चाहिए। वो भी लोगों को अकाउंटेबल होते हैं, मिनिस्टर जो है वो भी लोगों को उत्तरदायी होते हैं, वो भी अगर कहेंगे तो लोगों को वो जवाबदेही उन पे भी होती है, लोगों को सवाल के जवाब उन्हें भी देने होते हैं। जब ऐसे कुछ इंसिडेंट्स होते हैं तो मिनिस्टर्स हमेशा यही दिखाते हैं कि वो लोगों के साथ है, क्योंकि वो और वो लोगों की बहुत बेहतर तरीके से हेल्प कर रहे हैं, क्योंकि देखिए आखिरकार वो लोगों के रिप्रेजेंटेटिव्स और वो भी उनको भी वोट होना है, तो वो अपने वोट के लिए तो काम करेंगे, वो हमेशा लोगों को तो ये दिखाएंगे कि हम उनके तरफ से हैं।
ऐसे वक्त she should have been receptive to the criticism of the minister in public. यानी हम यहाँ पे ये कह सकते हैं कि जो स्नेहा है उसने एक्सेप्ट कर लेना चाहिए था मिनिस्टर ने यहाँ उससे जो भी क्रिटिसाइज किया है वो सब चीजों को, और उसके साथ साथ मिनिस्टर को पुलिस के जो भी फेलियर देखने मिल रहा है उसके लिए माफी भी मांगनी चाहिए थी। देखिए पुलिस कहीं ना कहीं फेल तो हो रहे थे, तभी तो हो रहे होंगे, तभी तो ये चीजें अच्छे से काम नहीं कर रही थी, तो इन चीजों की उसने माफी भी मांग लेना था। लोगों के सामने तो सब चीजों को अच्छे से हैंडल करना ही चाहिए। इस कारण जो है जो भी बच्चे के पेरेंट्स है या मिनिस्टर है ये कहीं ना कहीं सॉफ्टन हो गए रहते हैं ना, तो इन्होंने कोई हार्ड एक्शन नहीं ली रहती, ये चीजें हो गई रहती। उसके साथ साथ she should have taken some action against the police officers, ये भी उसने करना चाहिए। जब ये पता चल रहा है कि पुलिस जो है वो फेल हो चुके हैं, तो पुलिस में ऐसे कौन से ऑफिसर है जिनके जिनके कारण पुलिस को फेलियर फेस करना पड़ रहा है, ऐसे ऑफिसर्स के अगेंस्ट स्नेहा एक IPS Officer है, एसपी है, डिस्ट्रिक्ट की हेड है, तो वो एक्शन भी ले सकते हैं, उसने एक्शन लेना चाहिए था जो ड्यूटीज में अपने फेल हो गए हैं, और उसने सिचुएशन को इस लेवल तक पहुंचने की चांस ही नहीं देना चाहिए था, अलाउ ही नहीं करना चाहिए था। ये कुछ गलतियां हुई है स्नेहा से, हम ये कह सकते हैं, और उसने इस चीजों को इस तरह से हैंडल करना चाहिए था, ये हम कह सकते हैं। तो आपको दो सवाल के जवाब यहाँ मिल चुके हैं, गलती क्या हुई और उसने बेटर इसको हैंडल कैसे करना चाहिए था। अब तीसरा सवाल आपको ये पूछा गया है कि आखिर इस केस में गलती किसकी है। तो गलती किसकी है इसका जब हम जवाब ढूंढने निकलते हैं तो हमें बिल्कुल यहाँ पे साफ दिख रहा है कि गलती यहाँ पे किसकी है। तो both Sneha and minister are at fault, दोनों की भी गलती। हम ये नहीं कह सकते सिर्फ स्नेहा की गलती है, हम ये नहीं कह सकते सिर्फ मिनिस्टर की गलती है, तो गलती दोनों की है। और मिनिस्टर जो होते हैं उन्होंने मोर जेंटलमैनली बिहेव करना चाहिए था, अच्छे मैनर में बिहेव करना चाहिए, पर्टिकुलरली जब ये पता चले कि एक ऑफिसर जो है वो लेडी ऑफिसर है, तो ये एक विमेन की डिग्निटी के खिलाफ है कि आप उससे इस तरह से बदतमीजी से बात करो। However, she should have also acknowledged the position of the minister, है ना, और उसने भी ये देखना चाहिए कि मैं जिससे बात कर रही हूँ वो एक आ, लोगों का रिप्रेजेंटेटिव, वो मुझसे बहुत सुपेरियर व्यक्ति है गवर्नमेंट का, तो उससे मैंने अच्छे से रेस्पेक्ट के साथ बात करनी चाहिए। गलती दोनों की देखने मिल रही है और she should have accepted criticism, है ना। जो भी पुलिस का फेलियर यहाँ देखने मिला है उसके लिए जो क्रिटिसिज्म उसको क्रिटिसाइज जो किया गया है उसको उसने एक्सेप्ट कर लेना चाहिए था, है ना, under her charge rather than arguing with minister, है ना। लोगों के सामने और मीडिया के सामने आप मिनिस्टर से अगर आर्ग्यू कर रहे हैं तो लोग तो आप पे गुस्सा करेंगे पक्का है, मीडिया भी कुछ ना कुछ इसका बहुत बड़ा इशू बना देगी। तो आपको ये सब चीजें यहाँ देखनी चाहिए थी और स्नेहा और मिनिस्टर दोनों की यहाँ गलती है, ये हम इजीली कह सकते हैं। तो यहाँ पे हमें एक इंट्रोडक्शन के साथ तीनों भी क्वेश्चन के आंसर मिल गए हैं और इस तरह से आज की जो केस थी which is about humiliation of IPS officer, इसको भी हमने सॉल्व कर लिया है। तो इसी तरह से इसी तरह के केस के साथ आगे के वीडियोस में मिलते रहेंगे। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो लाइक जरूर करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूले मेरे यूट्यूब चैनल को। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन जरूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस के आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। अगर आप मुझसे इंस्टाग्राम पे कनेक्टेड रहना चाहते हो तो इंस्टाग्राम पे Shreyas Badiye the peace lover ये मेरा आईडी है, आप उस पर मुझे फॉलो भी कर सकते हैं। अगर आप मुझे मेल करना चाहो तो Shreyas Badiye at the rate Gmail dot com पे आप मुझे मेल भी कर सकते हैं। और अपडेट्स के लिए आप मेरे पेजेस को फॉलो और लाइक कर सकते हैं, Shreyas Badiye, Shreyas Badiye इंटरप्रिटेशन, ये मेरे फेसबुक के पेजेस हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए सब आप लोग अपना ख्याल रखिए, अच्छे से Case Studies को सॉल्व करते रहिए। अगर कोई न्यू सजेशंस हो Case Studies के सॉल्यूशंस को लेके तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। तो अपना ख्याल रखें, take care and have a very good day.